राज्मन्द राज्यस्थान के चात्र धीरज सुथार जो कि गवर्वर्मेंट सीनियर्स के एंडरी स्कूल कुंदवा में पढ़ते हैं, हमारे बीच इस हॉल में मुझूद हैं और आपसे प्रश्न पूछना चाहते हैं। धीरज कृपया अपना प्रश्न पूछिए। नमस्ते महारनिया, परदान मंत्री जी, मैं तीरस सुथार, मैं राज के उच माजमिक विद्याले कुंदवा, राज समन, राजस्तान से हूँ, मैं बारविक अक्षा, मैं अजयन रत हूँ, मेरा प्रस्न यह है कि व्यायाम के साथ साथ पड़ाई को कैसे मैनेज करें, क्योंकि सारे लिक स्वास्ते भी उतना ही जरूरी है, जितना की मानसिक स्वास्ते, कृपया मार्क दसन करें, तन्यवाद साथ। आपका शरीर देखकर के लगता है, मुझे आपने सही सवाल पूछा है, और आपकी ये चिंता भी सही होगी। भारत के प्रमुख केंद्र शासित प्रदेश लद्दाक के पीएम श्री केंद्रिये विद्याले कारगिल की छात्रा नजमा खातून हमसे ऑनलाइन माध्यम से जुड़ रही है, और प्रधान मंत्री जी आपसे प्रश्न पूछना चाहती है, नजमा कृपया अपना प्रश प्रदार मंत्री जी नमस्कार, मेरा नाम नजमा खातून है, मैं प्रदार केंद्र विद्याले तार्गिल नदाक में पत्ती हूं, मैं कक्षा दस्वी की छातर हूं, मेरा आपसे प्रशन यह है कि परिक्षा की तयारी और स्वस्थ जीवन शेली बनाए रखने के बीच शुक्रिया नजमा, पुर्वोत्तर भारत के रत्न जंजातिय बहुल राज अरुनाचल प्रदेश के नाहर लोगन गवर्मेंट हाय सकेंडरी स्कूल से एक शिक्षिका, टॉबी लामी जी इस सभागार में अपस्तित हैं और प्रदान मंत्री जी से प्रशन पूछना चाहत मैं गवर्मेंट हैर्चिंग्री स्कूल नहर लगन अरुनाचल प्रदेश से आई हूँ, मेरा प्रशन है विद्यारती खेल कूद देहिंबल की पढ़ाई में मुख्यी रूप से क्या और कैसे ध्यान केंडरी कर सकते हैं कृपया मारक दर्शन करे धन्यवाद सर धन्यवाद माम, प्रधान मंत्री जी, धीरज, नजमा और तूबी जी, पढ़ाई और हेल्दी लाइफ में सामान जस्से कैसे स्थापित करें इस विशय पर आपका मारक दर्शन चाहते हैं आप में से बहुत सारे स्टूडेंट्स मोबाइल फोन का उप्योग करते होंगे और कुछ लोग होंगे साहद उनको घंटों तक मोबाइल फोन की आदत विगफ हो गई होगी लेकिन क्या कभी ऐसा विचार आया मन में कि नहीं नहीं मैं रिचार्जिंग में फोन रखूंगा तो मेरा मोबाइल का उप्योग काम हो जाएगा इसलिए रिचार्जिंग नहीं करूंगा अगर रिचार्जिंग नहीं करूंगा तो मोबाइल काम करेगा क्या करेगा क्या तो मुबाइल जैसी चीज जो रोज मरा देखते हैं उसको भी चार्जिंग करना पड़ता है नहीं करना पड़ता है जवाब तो दीजिए रिचार्ज करना पड़ता है नहीं करना पड़ता है अगर मोबाइल को करना पड़ता है तो ये बोड़ी को करना चेक नहीं कर रहा से ये जैसे मोबाइल फोन में चार्डिंग ये मोबाइल की रिक्वार्मेंट है वैसे हमारा शरीर का भी चार्डिंग ये शरीर की रिक्वार्मेंट है आप ऐसा सोचो कि नहीं पढ़ना आये तो बागी सब बन ऐसा कभी नहीं हो सकता है जीवन ऐसे नहीं जी सकते हैं और इसलिए जीवन को थोड़ा संतुलित बनाना पड़ता है कुछ लोग होते हैं खेलते ही रहते हैं वो भी एक संकट होता है लेकिन जब आपको एक्जाम देनी हो कि लोग की लाइफ जीवन में इन चीजों का अपना महत्व है इसको टाल नहीं सकते हैं लेकिन अगर हम स्व स्वास्थ मन के लिए बहुत जरूरी है अब स्वास्थ सरी का मतलब यह तो नहीं है कि आपको पहलवानी करनी है यह आवश्यक नहीं है लेकिन जीवन में कुछ नियमित्ता होती है अब आप कभी सोचिए कितना समय है जिसमें आप खूले आस्मान के नीचे सनलाइट में बिताएखो अगर आप चलो पढ़ना भी है तो किताब लेकर के सनलाइट में बैठोनो बहुत थोड़ी देर कभी कभी बोड़ी को रिचार्ज करने में सनलाइट भी बहुत जरूरी होता है क्या कभी कोशिश की इतना तो मोका निकाल दू ताकि मुझे सनलाइट के साथ नाता रहे उसी प्रकार से कितना ही पढ़ना क्यों न हो लेकिन निंद को कभी भी कम मता किये जब अपनी मम्मी हमको कहती है कि सोजाओ सोजाओ तो उसको उसका इंटर्फिरंस मत मानिये ज्यादा तर स्टूडन का इगो इतना हट हो जाता है कि तुम कौन होती हो सोजाओ और मुझे कल एकजान देनी है मैं सोओंगा नहीं सोओंगा तुम्हें क्या लेना ऐसा करते हैं गर में जो नहीं करते हैं मन न बोले जो करते हैं वो बोले जड़ा कि एक के बाद एक एक के बाद एक देखते हैं तो चुपाना चाहते हो ना है कि तना समय बीद गया पता नहीं कितनी नंद खराब हो गए पता नहीं क्या निकाला पहला रिल को याद करो जरा याद भी नहीं है ऐसे ही देख रहे हैं ऐसे हम निन्द को बहुत कम आगते हैं आज आधुनिक हेल्थ साइंस जो है वो निन्द को बहुत तबज्जु देता है आप आवशक निन्द लेते हैं कि नहीं लेते हैं वो आपके स्वास्त पर बहुत बड़ा महत्वपुन है आपको उस पर ध्यान के इंद्रित करना चाहिए इसका मठले यह भी नहीं कि बाद एक्जाम तो आती रहेगी मोदी जी को मिलाता उसने कहा है सो जाओ अभी यहाँ आर्टिस्टिक बाड़ मना और गर में गुश्ते ही लिखो सो जाओ मम्मी पपा कोई दिखा दो सो जाओ कम नीन स्वास्त के लिए अनुचीत है कुछ अपपाब लोग होते हैं जिनको एक उन्होंने अपने एक ऐसे स्टेज पर बॉड़ी को ले गए हैं उनको शाओ उससे बहार होंगे सामान निम्यानवी के जीवन के लिए अनुचीत है आप कोशिश किजिए कि आपकी रिक्वार जितनी भी निन्द आप पूरी लेते हैं और ये भी देखिए कि साउंड स्लिप है कि नहीं बहुत गहरी निंद होनी चाहिए आप हैरान हो जाएंगे जो टीचर बैटे नो काम भी मैं इतना सारा मेरे पास काम है नहीं आप लोगों जितना नहीं है लेकिन 365 दिन 365 दिन कोई अप्वाद नहीं अगर मैं विस्तर पे लेता नहीं कि 30 सेकंड में डीप स्लिप की तरफ नहीं चला गयता होता नहीं तीस सेकंड लगता है मुझे आप मैंसे बहुत छोटी आउके भी होंगे कभी इदर कभी उदर कभी उदर कभी उदर फिन निंद आई तो आई क्यों मेरा बाकी जो जागरत वस्ता का समय है उसमें बहुत जागरत रहता 10 जप जब जागरत हूं तो पूरी तरह जागरत हूं जब सोया हूं तो पूरी तरह सोया हूं और वह बैलन्स जो बड़ी आवि के लोग हो सी परेशान होते हों कि हमें तो नींदे नहीं आती आता है यह करवट बदलते रहते हैं और यह आप एच्यू कर सकते हैं पीन एक पिशे हैं? नूट्रेशन. संतुलित आहार और आप जिस उमर में हैं, उस उमर में जिन चीजों की जरुत हैं, वो आपके आहार में है की नहीं है? एक चीज पसंद है, बस खाते रहते हो. पेड भर जाता है, कभी मन भर जाता है, लेकिन सरीर की आवशक्ता हैं पूरी नहीं क कालखंड ऐसा है, जब आपके पास एक्जाम का वातावरन है, तो एक बार ताय कीजिए, कि मेरे सरीर को जितनी रिक्वार्मेंट है, वो में लेता हो, माबाप भी बच्चे को ऐसा न करें, नहीं, आज तो हलवा बनाये, जड़ा ज्यादा खालें, कभी माबाप को भी लग उसमें सारी चीज़े रहती हैं, कम से कम खर्च वाली भी चीज़े होती हैं, जो हमारे नूट्रेशन को कैर कर सकती हैं, और इसलिए हमारे आहार में संतुलन, ये भी स्वात के लिए उतनाई जरूरी हैं, और फिर एक्सेसाइज हैं, हमने पहलोगानी वाली एक्सेसाइज क करना चाहिए जैसे डेली टुद्वरस करते हैं ना वैसे ही नो कॉंप्रमाइज एक्सेसाइज करने चाहिए मैंने कुछ बच्चे ऐसे देखें चट पे चले जाते हैं किताब लेके चलते हैं और पड़ते रहते हैं दोनों काम कर लेते हैं कुछ गलत नहीं है वो पड़ता भी है और अपना धूप के अंदर चल भी लेता है एक्सेसाइज भी हो जाती है कोई न कोई ऐसा रास्ता निकालना चाहिए जिसमें आपकी फिजिकल एक्टिविटी होती रहते हैं पांच मिनिट दस मिनिट डेडिकेटेड फिजिकल एक्टिविटी करने ही चाहिए ज्यादा कर सकते हैं अच्छी बात है अगर इन चीजों को सहद रूप से आप लाएंगे एक्जाम के तनाव के बीच सब कुछ इधर करेंगे वो नहीं करेंगे तो नहीं चलेगा संतुलि प्रजाद करेंगे बीचेप हैं अगर इन चाहिए जाद के घसके हैं लाएंगे यंदार इन चाहिए घसकते हैं तो…